नमस्कार, शिक्षा विभाग समाचार के इस वीडियो के अंदर आपका हार्दिक स्वागत है और मैं संपत लेड आप सभी के लिए आज 8 अक्टूबर 2022 से संबंधित कौन कौन सी नई अपडेट जारी हुई है उसके बारे में बात करने वाला हूं, जिसमें खास बहुत सारे साथी जो कंप्यूटर अनुदेशक के dv date को लेकर बहुत ज़्यादा असमंजस में है उनके बारे में आज जो है इस वीडियो के अंदर बात करेंगे हम। ठीक है, क्या अपडेट जारी हुई है बोर्ड की तरफ से और एम्स जोधपुर में जो नई भर्ती आई है suchna sahayak की और क्या अपडेट है, कब तक ये जारी हो सकती है, आरएसएमएसएसबी परीक्षा की नई अपडेट जारी क्या हुई है और बैंक ऑफ बड़ौदा में तथा इसके अलावा और कौन सी बम्पर भर्तियां जारी हुई है अच्छे खासे सैलरी पर, उनके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है। आप सभी से एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के खत्म होने के साथ प्लीज आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि इस वीडियो के साथ हम इस चैनल पर जो है बाकी बचे 300 सब्सक्राइबर के साथ जो है इस फैमिली को 30,000 में कन्वर्ट कर पाएँ। तो आप सभी अपनी ईमानदारी से जो है इस वीडियो को जरूर आगे शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले बात करते हैं एम्स जोधपुर में निकली vacancy, अट्ठावन साल तक की उम्र के कैंडिडेट कर सकेंगे अप्लाई, एक लाख अड़सठ हजार तक इसके अंदर रहने वाली है सैलरी। टीचिंग फील्ड में नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। All India Institute of Medical Science Jodhpur के डिपार्टमेंट के फैकल्टी के बहत्तर पदों पर vacancy निकली है, जिसके लिए अट्ठावन साल की उम्र तक के कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे AIIMS Jodhpur dot E D U dot in पर जाकर, जिसमें प्रोफेसर के इकतीस पद है, एडिशनल प्रोफेसर के आठ है, एसोसिएट प्रोफेसर के आठ, एसोसिएट प्रोफेसर के आपके जो है इसके अंतर्गत बीस पद और असिस्टेंट प्रोफेसर के तेरह पद है इसके अंतर्गत। इसमें सामान्य के ओ डब्ल्यू, ओ, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए तीन हजार रुपए है फीस और अनुसूचित जाति के लिए दो सौ रुपए इसके अंदर फीस रखी गई है। सैलरी आप इसमें देख सकते हो। अगला देखिए प्री डीएलएड परीक्षा, आज परीक्षा दोपहर दो बजे से आधा घंटा पहले पहुंचना होगा सेंटर। राज्य के तीन सौ पिचहत्तर डीएलएड कॉलेजों के पच्चीस हजार सीट, एक सीट पर चौबीस स्टूडेंट में हो रही है प्रतिस्पर्धा। अगला देखिए भाई, स्कूल लेक्चरर प्रतियोगी परीक्षा दो हज़ार बाईस परीक्षा में नकल की रोकथाम पर रहेगा फोकस, सभी केंद्रों पर वीडियोग्राफी की करवाई जाएगी। परीक्षा केंद्र पर रहेगी व्यवस्था, सतर्कता दलों में प्रशासन व पुलिस अधिकारी भी रहेंगे। तो इस स्कूल लेक्चर प्रतियोगी परीक्षा में बहुत ज़्यादा सतर्कता बरती जा रही है ताकि इसके अंदर बहुत कम जो है आ, हो ही ना, वैसे ऐसे किया जाए कि कोई इसके अंदर गड़बड़ ना हो, परीक्षा एकदम अच्छे से क्लियर हो। अगला देखिए NCCF requirement assistant junior engineer के पदों पर भर्तियां निकली है, अट्ठावन हजार रुपए से ज्यादा रहेगी इसके अंदर। सैलरी पदों के बारे में देख सकते हो, असिस्टेंट इंजीनियर सिविल और जूनियर इंजीनियर सिविल के पदों पर इसके अंतर्गत जो है भर्तियां हैं। अगला देखिए राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से जो है नई अपडेट जारी हुई है, जिसमें आप देख सकते हो यह डेट और वनपाल सीधी भर्ती परीक्षा की जो डेट है वो आपके छह ग्यारह दो हजार बाईस रविवार को प्रथम चरण में और द्वितीय चरण में होने वाली है, जिसका समय दस से बारह और दो बजकर तीस मिनट से चार बजकर तीस मिनट पर रहने वाला है। वन रक्षक सीधी भर्ती की परीक्षा जो है वो आपके बारह और तेरह नवंबर को रहने वाली है। दो चरणों में होगी ये परीक्षाएं, जिसका समय ये रहने वाला है, ठीक है, दस से बारह और दो से चार बजकर तीस मिनट पर।
अगला देखिए, अगली अपडेट कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती वालों के लिए है। एक और भर्ती में देरी, शिक्षा मंत्री ने अक्टूबर के पहले सप्ताह से सत्यापन करने के दिए थे निर्देश। कर्मचारी व जगह नहीं मिलने से कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती में दस्तावेज सत्यापन का काम 21 अक्टूबर के बाद ही संभव हो पाएगा। साढ़े सात हजार भर्तियों का होना है, अभ्यर्थियों का होना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इस अभ्यर्थी में सात हजार छह सौ सात अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन है। इसमें बेसिक अनुदेशक के नौ हजार आठ सौ बासठ पदों पर सात हजार उनसत्तर अभ्यर्थियों के दस्तावेज के लिए सत्यापन सूचीबद्ध है। इसी तरीके से वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक में दो सौ पंचानवे पदों पर पांच सौ अड़तीस अभ्यर्थियों को सूचीबद्ध किया गया। इस तरीके से दस हजार एक सौ सत्तावन पदों पर जो है सात हजार छह सौ सात अभ्यर्थियों के दस्तावेजन का काम शुरू होना है। रोज सौ उम्मीदवार के दस्तावेज चेक हो तो भी लगेंगे तीन से चार माह। दीपावली की छुट्टियां भी आ रही है बीच में, तो अब यहाँ पर मामला यहाँ पर अटक रहा है कि भाई इनका जो है बहुत ज़्यादा समय लग सकता है। और देखा जाए तो इनको जनवरी तक जो है इनको जो है ज्वाइनिंग मिलने के आसार लग रहे हैं, क्योंकि जिस हिसाब से इन्होंने ये बता रखा है कि भाई रोज के सौ उम्मीदवार भी अगर दस्तावेज सत्यापन चेक हो तो भी तीन से चार माह उनमें लगने वाले हैं। ठीक है, तो शिक्षा मंत्री के देख लीजिए अभी तक कहने के बावजूद भी ये काम शुरू नहीं हुआ है, तो टाइम लगने वाला है भाई, देख लीजिएगा आप 21 अक्टूबर के बाद ही ये कार्य संभव होगा, ये कहना है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग का। अगला देखिए यहाँ पर आपके बीस हजार पदों पर निकली एसएससी सीजीएल भर्ती परीक्षा के आवेदन की तिथि आज। एग्जाम पैटर्न में क्या हुआ है बदलाव आप देख सकते हैं। ठीक है, परीक्षा के बदले में जो है प्रारूप होगी इस भर्ती में तीन चरण जो इस बार रखे गए, टीयर वन, टू और थ्री। अगला देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा के अंतर्गत विभिन्न पदों पर जो है बहुत रिक्तियां हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा ने डिजिटल ग्रुप के professionals, business, AI and ML specialist के जो है बहत्तर पदों पर आवेदन मांगे हैं। योग्यता के लिए आप देख सकते हैं अलग अलग शैक्षणिक योग्यता तय की गई है। ठीक है, और चौबीस से इकतीस वर्ष के अभ्यर्थी जो है इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे। चयन इसके अंतर्गत जो है इंटरव्यू के जरिए किया जाएगा। इसके लिए आप bank of Baroda dot in dot slash career dot H T M पर जाकर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगला देखिए आईओसीएल अप्रेंटिस के 1500 से ज्यादा पदों पर वैकेंसियां हैं। ठीक है, 23 अक्टूबर 2022 तक इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, नॉन रिफाइनरीज में ट्रेनिंग के लिए आवेदन मांगे गए हैं। 6 नवंबर को लिखित परीक्षा करवाई जा सकती है। 21 नवंबर को रिजल्ट घोषित किया जा सकता है। ठीक है, आप अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके अंदर आप जरूर अप्लाई कीजिएगा 23 अक्टूबर तक। अगला देखिए आईएसपी में विभिन्न पदों पर निकली है भर्तियां। 16 जो है 16 पदों पर जो नौकरियां India security press Nashik road ने वेलफेयर ऑफिसर और जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट के 16 पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन मंगवाए। इनमें वेलफेयर ऑफिसर का एक पद और जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट के 15 पद इसमें शामिल है। इसके लिए आप लेवल ए ए टू लेवल पद के लिए जो है जरूर के आवेदन के पास डिग्री या डिप्लोमा कोर्स हो, वही junior officer assistant B three level के पदों के लिए जरूरी है कि आवेदनों ने न्यूनतम पचपन फीसदी मार्क्स के साथ ग्रेजुएशन की। इसके साथ ही कंप्यूटर पर उनकी टाइपिंग स्पीड इंग्लिश में 40 वर्ड प्रति मिनट और 30 वर्ड प्रति मिनट होना आवश्यक है। आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको suchna sahayak आईए की जो भर्ती है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। आईए की जो भर्ती परीक्षा है, आईए की जो भर्ती है उसको आने में थोड़ा सा समय और लग सकता है भाई, थोड़ा सा ज्यादा नहीं लगेगा, थोड़ा सा समय और लग सकता है। बिकॉज अभी क्या है कि उसके अंदर जो ओबीसी को लेकर थोड़ा बहुत जो है उसके अंदर कैटेगरीज के अंदर थोड़ा बहुत चेंजेस किया जाना है, तो भर्ती को आने में थोड़ा सा समय लगेगा। लेकिन कोशिश ये जताई जा रही है कि 19 अक्टूबर तक आपके लिए जारी हो जाएगी ये भर्ती, नहीं तो नवंबर फर्स्ट वीक में आपके लिए पक्की कंफर्म भर्ती आ जाएगी। अगला देखिए, सेंट्रल बैंक में ऑफिसर्स के पदों पर जो है 110 पदों पर भर्ती है। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने ऑफिसर्स स्पेशलिस्ट के कैटेगरी के 110 पदों पर भर्ती निकाली है। इसके ऊपर मैंने कंप्लीटली वीडियो आपको चैनल पर अवेलेबल करवा दिया है, ठीक है। कंप्यूटर साइंस वालों के लिए स्पेशलिस्ट में बहुत सारी भर्तियां हैं, तो जो भी साथी इसके अंदर अप्लाई करना चाहे वो कर सकते हैं। इसका वीडियो कंप्लीट चैनल पर अवेलेबल है। इस वीडियो के लास्ट में भी आपको उसका थंबनेल दिख जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं। तो साथ ही ये थी आपके लिए आज की इंपॉर्टेंट अपडेट्स। अगर आपको ये वीडियो आज का अच्छा लगा है तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इसी प्रकार आप हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहें और प्लीज इस चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा। तीस हजार इस वीडियो के साथ आप अपनी सपोर्ट करके जो है हमें पूरा करवाने में मदद करें। जय हिंद, जय भारत।